अगर आपको पता चले कि आप अब अगले सत्र की बारी जिसका नाम है Jawabdehi, आपके कुछ प्रश्नों के जरिए बातचीत की कोशिश करते हैं। आइए देखते हैं। काफी दूरदर्शन टाइप साउंड कर रहा था। अंकित कुमार यादव, सौरभ जी मैं सीबीएसई में था, 2022 वाले बैच में मैं फेल हो गया हूं, कुछ सुझाव बताओ। एक ही सुझाव है, अगर पढ़ाई आगे करनी है तो 12वीं की दोबारा परीक्षा दो और उसके लिए मेहनत से पढ़ाई करो, और अगर तुम्हें लगता है कि पढ़ाई तुम्हारे लिए नहीं बनी है तो कोई बात नहीं, कोई काम धंधा सीखो। बहुत सिंपल है। अभिषेक चौबे, पढ़ाई से याद आया, आप मानेंगे नहीं, आपका mahamahim और पॉलिटिकल किस्से देखकर यूपी पीसीएस 2022 में मेरे 3 प्रश्न सही हो गए। बारंबार प्रणाम है आपको। मेरा यूपी पीसीएस के पर्चे बनाने में कोई योगदान नहीं है, मैं तो बस ये चाहता हूँ कि किसी भी पीसीएस के पर्चे बने तो उनके ठीक से जांच हो, पर्चे कहीं भी हो, लीक ना हो, समय से रिजल्ट आए, ताकि आप लोग जो मेहनत कर रहे हैं उनका भविष्य उज्जवल हो। बाकी आप देखते रहिए mahamahim का जल्द ही द्रौपदी मुर्मू जी पर नया एपिसोड भी आने वाला है। अंकित कुमार, सौरभ भैया प्लीज़ मेरे इस क्वेश्चन का रिप्लाई ज़रूर करिए। कर रहा हूं ब्रो, कि यूपी में बीए सेकेंड ईयर में बहुत विद्यार्थियों का स्कॉलरशिप नहीं आया है भैया, सीएम हेल्पलाइन नंबर पर बोलते हैं कि फंड नहीं है, सर प्लीज़ आवाज़ उठाइए, बहुत दिक्कत होगी थर्ड ईयर में एडमिशन लेने में। अंकित कुमार, मैं Jawabdehi के ज़रिए आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि हमारा जो ख़ास प्रोग्राम है Rangroot, उसमें इस समस्या को उठाया जाएगा और मुख्यमंत्री तक भी ये बात पहुंचाई जाएगी उनके ऑफिस के ज़रिए। जब हम ये खबर पब्लिश करेंगे ट्विटर पर और दूसरी जगहों पर तो उनको टैग भी करेंगे और खबर करने के दौरान भी हम मुख्यमंत्री के ऑफिस से और जो संबंधित मंत्रालय हैं उनसे मांग बात पूछेंगे कि उनका पक्ष क्या है और क्यों आप लोगों का वजीफ़ा नहीं मिल रहा है, क्योंकि ये आपका अधिकार है। और अगर और भी कोई स्टूडेंट है जिसको लग रहा है कि उसके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है तो आप लिखिए Rangroot at Lallantop dot com पर, हम आपकी बात उठाएंगे, क्योंकि Lallantop सबसे पहले आप लोगों का है। ऋषि कुमार यादव, सौरभ जी स्पोर्ट्स एकेडमीज़ में एडमिशन कैसे मिलता है और कौन-कौन सी एकेडमी है जो जेवलिन की कोचिंग देती हैं? हमको नहीं पता भैया। है, हमारे दोस्त कहते हैं फेंकते तो बहुत अच्छी है लेकिन भाला नहीं फेंकते हैं। तो Rangroot में हम इस प्रोग्राम को करवाने की कोशिश करेंगे। देखिए, जो भी आपके करियर और एजुकेशन से जुड़े हुए सवाल हैं उनका जवाब Rangroot में मिलेगा। तो मैं अपनी टीम से गुजारिश करूंगा कि वो स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट्स के बारे में आप नौजवानों को ज़रूर बताएं। अगर आपको इन सब जानकारियों में दिलचस्पी है तो आप हमारा ये नया यूट्यूब चैनल है Rangroot, इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर हैं तो लाइक करें और लोगों को बताएं इसके बारे में।
बुलू बुलू, ये तो पिछले हफ्ते भी थे, एक हमारे भी बुलू बुलू हैं, कह रहे हैं हट जाओ सामने से। Thanks Saurabh sir for thumbnails. बाकी ओडिशा में है नाम, ये थोड़ा अलग है बट कॉमन नाम है। हाँ भाई, ये हमें बताया गया कि बुलू बुलू कॉमन नाम, देखिए यही अर्थ होता है, more you know you know how little you know, कि हम लगातार जानें। और बड़ा प्यारा है आपका नाम, आपको प्रणाम। आशुतोष मिश्रा, मैं रात में खाना खाते हूँ तो आपका शो देखता हूँ, घर वाले गुस्सा करते हैं कि रोज़ Lallantop लगा के बैठ जाते हो। मैं आपकी तारीफ़ करता हूँ मगर घर की लेडीज़ देखती नहीं है। <clears throat> आशुतोष, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप घर की महिलाओं को बताएं कि कैसे एक तथ्य सम्मत शो देखना उनके लिए ज़रूरी है, और घर की महिलाओं को ये भी बताएं कि देश में क्या चल रहा है, दुनिया में क्या चल रहा है, इसमें उनकी दिलचस्पी होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो इस देश का अभिन्न हिस्सा हैं। बाकी I am sure you will convince them. The Indian poetry, आपका तकिया कलाम गुरु आपके स्वर में बहुत अच्छा लगता है। बहरहाल ये बताइए, इस मंच का नाम Lallantop रखने का क्या इतिहास है? अतः मैं आपके पत्रकारिता से इत्तेफाक रखता हूँ। हाथ जोड़े हैं, तिरंगा लगाया है, आपको भी जय हिंद। Lallantop नाम की कहानी बहुत लंबी है, शॉर्ट में समझा देते हैं। हमको कोई एक ऐसा देसी नाम चाहिए था जो हमारी फिलॉसफी को रिप्रेजेंट करता हो, जो बहुत रूटेड हो, बहुत ग्रामीण हो, बहुत भदेस हो, लेकिन जिसकी सर्वोच्च पर पहुंचने की आकांक्षा हो, सारी विनयता के साथ। ये शॉर्ट में है, समझ गए गुरु? विजय वर्मा, सौरभ भैया राम राम, गर्लफ्रेंड हमारी आपका वीडियो देखने में बहुत तंग करती है। ठीक करती है। गर्लफ्रेंड से बातचीत करिए, उस समय मोबाइल मत देखिए। जब अपनी प्रेमिका के साथ हों तब जीवन के बारे में बात करिए, मोबाइल स्क्रीन से दूर रहिए। अपनी गर्लफ्रेंड को हमारा प्रणाम कहिएगा। और देखना ये क्लिप रिश्तेदार ना देख लें। ईशान तिवारी, सौरभ भैया बियर कब से प्रमोट करने लगे? अरे मेरे भोले बलम, बियर नहीं है ये, ये टी है डिप वाली जो पीली हो जाती है खूब, ठीक है। मतलब कितने क्यूट हो यार तुम, तुम्हारी तो मूर्ति बननी चाहिए चौराहे पे। तुमको लगता है कि अभी देश उस स्थिति में पहुंच गया है कि एंकर बियर का मग लेके बैठे। Chilled the beer. Exam time easy not, या क्या नाम है भैया, exam time easy not. Saurabh भैया आपसे गुजारिश है कि मेरा नाम राहुल है, मैनपुरी से हूँ। हमारे यहाँ गवर्नमेंट पुस्तकालय है जहाँ रोज़ करीब 200-300 छात्र स्टडी करने आते हैं। 2-3 महीने से लाइब्रेरी का सिस्टम बिगड़ गया, गवर्नमेंट के द्वारा सोलर लाइट लगवाया गया था, आंधी में ख़राब हो गया, कोई सुनवाई नहीं हो रही। कृपया आप कुछ करो जिससे स्टूडेंट्स को परेशानी से निजात मिले।
हम करते हैं कुछ प्रबंध, हम आपके ज़िला प्रशासन से बात करेगी हमारी टीम। इस क्लिप को अलग से अपलोड करवाइएगा ट्विटर पर, और जो मैनपुरी के डीएम हो, जो उस मंडल के कमिश्नर और सीएम ऑफिस को टैग करिएगा। लाइब्रेरी देश की सबसे पवित्र और ज़रूरी जगहों में से एक है, जहां पर सैकड़ों विद्यार्थी भविष्य संवारने जाते हैं, दिमाग की खिड़की खुलती है। लाइब्रेरी में सबसे चाक चौबंद प्रबंध होने चाहिए। मेरी मैनपुरी के ज़िला प्रशासन से अपील है कि फ़ौरन वहां पर सोलर लाइट लगवाएं। Dvaipayan Sinha, Saurabh ji please do a Netanagri master class on the political situation in Myanmar and how it affects our north eastern states. India shares a long border with Myanmar and the security issue must be discussed. जी, हमारे चार राज्य साझा करते हैं म्यांमार के साथ अपनी सीमा को, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर और नागालैंड। और आपको जानकर हर्ष होगा कि किंग्स कॉलेज लंदन में पढ़ाने वाले प्रोफेसर हर्ष पंत इस बार की मास्टर क्लास में म्यांमार के विषय पर ही बात कर रहे हैं। अब यहाँ पर वो गाना गाने का मन कर रहा है, जिंगल वाला, तेरे दिल की बात मैं जानूं। रूपाली यादव, सर प्लीज कुछ करिए, यूपी में प्राइमरी टीचर वैकेंसी कब आएगी सर? तीन साल हो गए वेट करते करते, सर आखिर कब निकलेगी वैकेंसी? और इस पर राज प्रजापति ने जवाब भी दिया, यादव हो अखिलेश आते तो तुम लोग उड़ने लगते। पहले I address you Rupali. आ, सरकार की नीति है, मुझे अभी फ़ौरन से नहीं पता कि शिक्षकों की उपलब्धता पर यूपी में क्या आंकड़ा है, और अगेन I से कि Rangroot में हम इसके बारे में बात करेंगे कि वैकेंसी क्यों नहीं आ रही है। पिछली भर्तियों को लेकर भी आंदोलन चल रहे थे, उनका हाल तो आपको पता ही होगा। राज प्रजापति के इस टिप्पणी को हमने जानबूझकर रखा है ताकि इनके बहाने वो सारे लोग जो यादव, द्विवेदी, प्रजापति ऐसे टाइटल देख के राय कायम करते हैं, ये ठीक नहीं है, है ना। ये जातिवाद का जहर और पूर्वाग्रह ये आपको कहीं नहीं ले जाएगा। आपको लग रहा होगा इट्स फनी, पर कास्ट से जुड़े जोक और बायस कभी भी फनी नहीं होते हैं। रूपाली ने जवाब भी दिया कि तुम लोग कास्ट ही करते रहना, इंसान कभी मत बनना। बिल्कुल ठीक किया दीदी आपने। इंटरपिट वॉरियर, ये जानकर बड़ी प्रसन्नता हुई कि Saurabh Dwivedi जी इंटर पास हैं। मैं तो इनको पीएचडी से कम नहीं समझता था, सिर्फ इंटर पास होने के बावजूद इस ऊंचाई तक पहुंच गए, खुशी की बात है। दुख की बात है इंटरप्रेट वॉरियर जी कि हमने बारहवीं के बाद ग्रेजुएशन किया, ग्रेजुएशन के बाद जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से एमए किया, उसके बाद पत्रकारिता की पढ़ाई की, उसके बाद कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से एक और एमए किया, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से एमफिल की पढ़ाई भी की, पीएचडी पूरी नहीं की, नेट क्वालिफाई भी हैं, बढ़िया नंबर वंबर आए, टॉपर भी रहे कई संस्थानों में। तो मुझे आपको निराश करने का दुख तो हो रहा है, लेकिन मैं सिर्फ बारहवीं पास नहीं हूँ। हालांकि कोई डिग्री ही किसी की योग्यता का प्रमाण नहीं होती है। बारहवीं तक पढ़े नहीं हैं जो लोग, उन्होंने भी बहुत कमाल किए हैं और तमाम डिग्रीधारियों ने भी एकदम भट्टा बिठाया है, तो उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। हो गया छुट्टी।